हेलो फ्रेंड, मैं Akash, welcome to plant Caregiver. Way permanent flowering plant जो कि नर्सरी में टेन, ट्वेंटी और थर्टी रुपीज़ में मिल जाते हैं, उन फ्लावरिंग प्लांट को मैं इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ। इसके अलावा इन फ्लावरिंग प्लांट को आप कहाँ से और कैसे ख़रीदें कि ये आपको सस्ते पड़ें, ये भी मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस लिस्ट में पहला प्लांट है लेंटाना। इनके फ्लावर काफ़ी सारे कलर में आते हैं। ये प्लांट मैंने टेन रुपीज़ में ख़रीदा था पॉली बैग में। अगर आप इसे पॉली बैग में ख़रीदते हैं तो ये आपको टेन से ट्वेंटी रुपीज़ में आसानी से मिल जाएगा। इस लिस्ट में दूसरा प्लांट है मधुकामिनी। ये वाइन वेराइटी है और ये थर्टी रुपीज़ में पॉली बैग में आसानी से मिल जाता है। मैंने भी इसे थर्टी रुपीज़ में ही ख़रीदा था। कॉस्मॉस, इनके फ्लावर काफ़ी सारे कलर में आते हैं। इसे एक बार आप अपने गार्डन में ऐड करते हैं तो ये हमेशा आपके गार्डन में बना रहता है। फ्लावरिंग ख़त्म होने के बाद सीड बनता है। जिस भी कंटेनर में इसके सीड गिर जाते हैं, ये प्लांट खुद ब खुद ग्रो हो जाता है। इसकी अगर आप पौध लेते हैं तो वो आपको पाँच रुपये में, अगर आप इसका प्लांट लेते हैं पॉली बैग में लगा हुआ तो वो आपको टेन से ट्वेंटी रुपीज़ में मिल जाएगा। अपराजिता, इसे घर में लगाना शुभ माना जाता है। इसे आप कटिंग और सीड दोनों से ग्रो कर सकते हैं। इसका एक प्लांट अगर आप पॉली बैग में लेते हैं तो वो आपको ट्वेंटी से थर्टी रुपीज़ में आसानी से मिल जाएगा। टच मी नॉट छुई मुई, ये प्लांट बच्चों और बड़ों सभी को बहुत पसंद होता है और ये प्लांट बारिश के मौसम में नर्सरी में बहुत देखने को मिलता है। बात करें प्राइस की तो ये प्लांट टेन से ट्वेंटी रुपीज़ में पॉली बैग में आसानी से मिल जाता है। गैलाडिया, इनके भी फ्लावर काफ़ी सारे कलर में आते हैं। बहुत ही हार्डी प्लांट होता है, परमानेंट प्लांट की तरह ही होता है। एक बार अपने गार्डन में ऐड करते हैं तो हमेशा आपके गार्डन में बना रहता है। फ्लावरिंग ख़त्म होने के बाद सीड बनाता है। बात करें प्राइस की तो ये प्लांट पॉली बैग में टेन से ट्वेंटी रुपीज़ में आसानी से मिल जाता है। मधुकामिनी, इनके फूलों से बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। इनके फ्लावर रात को खिलते हैं और जब खिलते हैं तो आपका पूरा गार्डन महक उठता है। बात करें प्राइस की तो ये प्लांट मैंने ट्वेंटी रुपीज़ में ख़रीदा था। ये प्लांट आपको पॉली बैग में ट्वेंटी से थर्टी रुपीज़ में आसानी से मिल जाता है। सनफ्लावर, ये भी परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट की तरह ही होता है। फ्लावरिंग ख़त्म होने के बाद सीड बनाता है, उससे नए नए प्लांट बन जाते हैं। बात करें प्राइस की तो पॉली बैग में लगा हुआ ये प्लांट आपको पाँच रुपये से दस रुपये में नर्सरी में आसानी से मिल जाएगा। मॉर्निंग ग्लोरी, इनके फ्लावर मॉर्निंग में खिलते हैं, इसीलिए इसे मॉर्निंग ग्लोरी कहते हैं। इनके भी फ्लावर काफ़ी सारे कलर में आते हैं। बात करें प्राइस की तो ये भी पॉली बैग में लगा हुआ प्लांट टेन से ट्वेंटी रुपीज़ में आसानी से मिल जाता है। फ्लावरिंग ख़त्म होने के बाद ये सीड बनाता है, जिससे नए नए प्लांट बन जाते हैं।
थनबर्जिया, इनके फ्लावर बहुत ही सुंदर लगते हैं। ये कटिंग से भी ग्रो हो जाता है। छोटी हाइट का पॉली बैग में लगा हुआ ये प्लांट ट्वेंटी से थर्टी रुपीज़ में नर्सरी में मिल जाता है। चांदनी, ये प्लांट बहुत ही हार्डी होता है, पूरे समर ब्लूमिंग करता रहता है, कटिंग से भी ग्रो हो जाता है। इस प्लांट को भी अगर आप पॉली बैग में लेते हैं तो ये टेन से ट्वेंटी रुपीज़ में मिल जाता है। हर सिंगार, इनके फ्लावर से भी बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। इनके फ्लावर रात को खिलते हैं। बात करें प्राइस की तो इसका भी अगर आप छोटा प्लांट लेते हैं पॉली बैग में तो वो आपको टेन से ट्वेंटी रुपीज़ में मिल जाता है। इसके अलावा आप इसे सीड से भी ग्रो कर सकते हैं। सीड से ग्रो हुआ प्लांट भी एक साल में ब्लूमिंग स्टार्ट कर देता है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है मोगरा। इनके भी फ्लावर से बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। ये भी कटिंग से मानसून में ग्रो हो जाता है। बात करें प्राइस की तो इसे भी अगर आप पॉली बैग में लेते हैं तो ट्वेंटी से थर्टी रुपीज़ में मिल जाता है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है पोर्चुलाका। इस समर का बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट होता है। बहुत सारे कलर में इनके फ्लावर आते हैं। इसे भी अगर आप पॉली बैग में लेते हैं तो ये टेन से ट्वेंटी रुपीज़ में मिल जाता है। कैना लिली, ये ट्यूबर से ग्रो होने वाला प्लांट होता है। एक प्लांट लेकर आते हैं तो कुछ ही समय में इसके ढेरों प्लांट आपके गार्डन में हो जाते हैं। इनके फ्लावर भी काफ़ी सारे कलर में आते हैं। बात करें प्राइस की तो इसे भी अगर आप पॉली बैग में लेते हैं तो टेन से ट्वेंटी रुपीज़ में ये नर्सरी में आसानी से मिल जाता है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है मैक्सिकन पिटूनिया। इस प्लांट को मैंने थर्टी रुपीज़ में ख़रीदा था। ये भी कटिंग से ग्रो हो जाता है। इसे भी अगर आप पॉली बैग में लेते हैं तो ये ट्वेंटी से थर्टी रुपीज़ में मिल जाता है। कनेर, इस प्लांट को भी अगर आप पॉली बैग में लेते हैं तो ये दस से पंद्रह रुपए में मिल जाता है। इसे आप कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं। ये भी काफ़ी सारी वेराइटीज़ में आता है। रेन लिली, ये बल्ब से ग्रो होने वाला प्लांट होता है। इनके भी फ्लावर काफ़ी सारे कलर में आते हैं। कुछ बल्ब लेकर आते हैं तो डिवाइड होकर ढेरों हो जाते हैं। बात करें प्राइस की तो इसे भी अगर आप पॉली बैग में लेते हैं तो ये टेन से ट्वेंटी रुपीज़ में मिल जाता है। हिबिस्कस यानी कि गुड़हल, ये देसी वेराइटी का है और ये वेराइटी आपको नर्सरी में बीस से तीस रुपए में आसानी से मिल जाती है। इसके अलावा अगर आप गवर्नमेंट नर्सरी में विज़िट करते हैं तो वहाँ पर ये प्लांट आठ रुपये से दस रुपये में आसानी से मिल जाते हैं। तो ऐसे प्लांट के लिए आपको हमेशा गवर्नमेंट नर्सरी में ही विज़िट करना चाहिए। फायर बुश, इस प्लांट को मैंने ट्वेंटी रुपीज़ में ख़रीदा था पॉली बैग में। इसे आप भी पॉली बैग में ट्वेंटी रुपीज़ में आसानी से ख़रीद सकते हैं। इसके अलावा आप इसे कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं।
पर्सलेन बहुत ही हार्डी प्लांट होता है, समर में बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग करता है, कटिंग से आसानी से ग्रो हो जाता है। बात करें प्राइस की तो ये पॉली बैग में टेन से ट्वेंटी रुपीज़ में आसानी से मिल जाता है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है जट्रोफा। इसे मैंने टेन रुपीज़ में ख़रीदा था लखनऊ की गवर्नमेंट नर्सरी से। अगर आप भी लखनऊ में रहते हैं तो गवर्नमेंट नर्सरी में विज़िट करके काफ़ी सारे permanent flowering plant ten rupees में ख़रीद सकते हैं। टिकोमा, इसे मैंने सीड से ग्रो किया था और इसमें एक साल में फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई थी। ये कटिंग से भी ग्रो हो जाता है। बात करें प्राइस की तो इसे भी अगर आप पॉली बैग में लेते हैं तो ये ट्वेंटी से थर्टी रुपीज़ में मिल जाता है। इसके अलावा आप अपने एरिया की गवर्नमेंट नर्सरी में विज़िट करके ये प्लांट आठ से दस रुपये में आसानी से ख़रीद सकते हैं। इस लिस्ट में अगला प्लांट है रात रानी। इसे मैंने दस रुपये में ख़रीदा था गवर्नमेंट नर्सरी में। इनके फूलों से भी बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। फ्लावर रात को खिलते हैं। ये कटिंग से भी ग्रो हो जाता है। बात करें प्राइस की तो ये ट्वेंटी से थर्टी रुपीज़ में मिल जाता है और गवर्नमेंट नर्सरी में ये आठ से दस रुपये में मिल जाता है। जीनिया, ये भी परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट की तरह ही होता है। कटिंग से भी ग्रो हो जाता है। फ्लावरिंग ख़त्म होने के बाद ये सीड भी बनाता है। इसे अगर आप पॉली बैग में लेते हैं तो ये ट्वेंटी रुपीज़ में आसानी से मिल जाता है। स्पाइडर लिली बहुत ही हार्डी बल्बस प्लांट होता है। पूरे साल आपके गार्डन में ग्रीनरी ऐड करता है और मानसून में बहुत ही बढ़िया ब्लूमिंग करता है। फ्लावर से खुशबू भी आती है। देख सकते हैं गुच्छों में कलियां आती हैं। बात करें प्राइस की तो इसका एक बल्ब पॉली बैग में लगा हुआ टेन से ट्वेंटी रुपीज़ में आसानी से मिल जाता है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है विडेलिया। फ्लावर देख ही सकते हैं, बहुत ही सुंदर लगते हैं। कटिंग से भी ग्रो हो जाता है। पॉली बैग में लेते हैं तो टेन से ट्वेंटी रुपीज़ में मिल जाता है। विनका, ये देसी वेराइटी का है। इसकी हाइब्रिड वेराइटी भी आती है। ये इसकी हाइब्रिड वेराइटी है। इसे अगर आप पॉली बैग में लेते हैं तो ये टेन से ट्वेंटी रुपीज़ में मिल जाता है। फ्लावर काफ़ी सारे कलर में आते हैं। कटिंग से भी ये प्लांट ग्रो हो जाता है। चंपा, इसका अगर आप छोटा प्लांट पॉली बैग में लेते हैं तो ट्वेंटी से थर्टी रुपीज़ में मिल जाता है। इसके अलावा इसे भी अगर आप गवर्नमेंट नर्सरी में विज़िट करते हैं तो वहाँ पर ये दस से बीस रुपये में मिल जाता है। इसके अलावा आप इसे कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं। फोर ओ क्लॉक फ्लावर शाम को खिलते हैं। बहुत ही हार्डी प्लांट होता है। ऐसे प्लांट अगर आपको नर्सरी में दिखें तो कभी भी छोड़ना नहीं चाहिए। फ्लावरिंग ख़त्म होने के बाद ये सीड बनाता है। बात करें प्राइस की तो इसे भी अगर आप पॉली बैग में लेते हैं तो ये टेन से ट्वेंटी रुपीज़ में मिल जाता है। चमेली, इनके फूलों से भी बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। इसे भी अगर आप पॉली बैग में लेते हैं तो ट्वेंटी से थर्टी रुपीज़ में मिल जाता है। गवर्नमेंट नर्सरी में ये प्लांट आठ से दस रुपये में मिल जाता है।
गॉनफ्रेना, इसे भी अगर आप पॉली बैग में लेते हैं तो ये ट्वेंटी रुपीज़ में मिल जाता है। इनके भी फ्लावर काफ़ी सारे कलर में आते हैं। कचनार बहुत ही हार्डी होता है। फ्लावरिंग ख़त्म होने के बाद सीड बनाता है, जहाँ पर बीज के सीड गिरते हैं वहाँ पर ये प्लांट ग्रो हो जाता है। बात करें प्राइस की तो इसका भी अगर आप प्लांट पॉली बैग में लेते हैं तो ट्वेंटी से थर्टी रुपीज़ में मिल जाता है। गवर्नमेंट नर्सरी में ये प्लांट आठ से दस रुपये में मिल जाता है। साइप्रस वाइन बहुत ही सुंदर वाइन होती है। फ्लावर भी काफ़ी सारे कलर में आते हैं। फ्लावरिंग ख़त्म होने के बाद ये सीड भी बनाता है। एक बार ऐड करते हैं तो हमेशा आपके गार्डन में बना रहता है। बात करें प्राइस की तो ये पॉली बैग में लगा हुआ दस रुपये में आसानी से मिल जाता है। डूरेंटा, ये प्लांट मैंने आठ रुपये में ख़रीदा था लखनऊ की गवर्नमेंट नर्सरी से। एक हैच प्लांट होता है, लेकिन इसमें बहुत ही सुंदर फ्लावर खिलते हैं। ये प्लांट गवर्नमेंट नर्सरी में आठ से दस रुपये में और बाकी नर्सरीज में ये बीस से तीस रुपये में मिल जाता है। कॉस्कॉम, इसका भी अगर आप एक प्लांट पॉली बैग में लेते हैं तो ये आपको ट्वेंटी रुपीज़ में आसानी से मिल जाता है। बालसम, इसकी अगर आप पौध लेते हैं तो वो पाँच रुपये में मिल जाती है। अगर आप इसका प्लांट लेते हैं पॉली बैग में लगा हुआ तो वो दस रुपये में नर्सरी में मिल जाता है। गुलमोहर, चंपा, चमेली, चांदनी, मोगरा, रात रानी, गुड़हल, ऐसे जो देसी फ्लावरिंग प्लांट होते हैं, देसी परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट होते हैं, इन्हें ख़रीदने के लिए हमेशा गवर्नमेंट नर्सरी में ही विज़िट करना चाहिए। वहाँ पर ये प्लांट बहुत ही सस्ते आठ से दस रुपये में मिल जाते हैं और इस टाइम गवर्नमेंट नर्सरी में काफ़ी अच्छा कलेक्शन भी आया हुआ है, तो आप गवर्नमेंट नर्सरी में ज़रूर विज़िट करिएगा। इसके अलावा अगर आप प्राइवेट नर्सरी में विज़िट करते हैं तो प्राइवेट नर्सरी में ये प्लांट आपको पॉली बैग में लगे हुए छोटी हाइट के ट्वेंटी से थर्टी रुपीज़ में आसानी से मिल जाते हैं। प्लांट हमेशा पॉली बैग में ही लेने चाहिए। पॉट के कंपैरिजन में पॉली बैग में लगे प्लांट बहुत ही सस्ते मिल जाते हैं। I hope कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग।